हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel stock market zero nine M में। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं bank Nifty और nifty का दोनों का एनालिसिस करेंगे। लेकिन जैसा कि आपको पता है दोस्तों, कल है Wednesday और जो bank Nifty का होता है एक्सपायरी डे होता है। तो जैसा कि आपको पता है दोस्तों कि 17 जनवरी जो है वो bank Nifty का एक्सपायरी डे है, यानी कि कल बुधवार के दिन। तो जैसा कि हम लोग देख रहे हैं दोस्तों, पहले एक्सपायरी है bank Nifty का, तो हम लोग पहले इसके बारे में डिस्कशन करेंगे, एनालिसिस करेंगे और इसके बाद हम लोग इसी वीडियो में जो है वो nifty के बारे में भी बातचीत करेंगे। तो जिनको हमारा वीडियो अच्छा लग रहा है और वीडियो हमारा एनालिसिस जो है बहुत पसंद आ रहा है, कृपया करके लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को और सपोर्ट करिए दोस्तों हमारे चैनल को। तो जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों कि जो क्लोजिंग है bank Nifty का वो आया है 48,111 के आसपास। तो बहुत अच्छा क्लोजिंग भी नहीं मानेंगे दोस्तों कि कल का अगर क्लोजिंग हम लोग देखेंगे तो कल का क्लोजिंग से नीचे ही क्लोजिंग आपको होते हुए दिखा है। कल का क्लोजिंग कहाँ था? कल का आप देख सकते हैं कि इस लेवल पर क्लोजिंग था और आज के दिन यहाँ पर क्लोजिंग आपको देखने को मिला है, यानी कि कल के लेवल से नीचे ही क्लोजिंग आते हुए आपको दिखा है। तो हम लोग कल के लिए कल के लिए जो है वो एनालिसिस ये रहेगा दोस्तों कि कोई जो जैसा कि मेरा कल का एनालिसिस था वैसा ही सेम टू सेम जो है वो आज का एनालिसिस रहने वाला है। क्यों? क्योंकि मैंने आपको क्या बोला था, मैंने एक देखिए यहाँ पे एक लाइन लगा करके दिया था लास्ट वीडियो में, आप जा करके देख सकते हैं, यूट्यूब पे पड़ा हुआ है आज के एनालिसिस के बारे में। तो मैंने आपको बोला था कि मार्केट अगर यहाँ पर फ्लैट खुल करके नीचे की तरफ चलता है तो जब तक इस लाइन को ब्रेक नहीं करेगा हम लोग पुट नहीं लेंगे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि 48,030 को यहाँ पे रिस्पेक्ट किया फर्स्ट कैंडल और यहाँ पे रेड बना करके ऊपर जाने की कोशिश किया। जब ऊपर निकलने की कोशिश किया तो इस, इस लाइन के ऊपर भी मार्केट जो है वो क्लोजिंग नहीं दे पाया बढ़िया से। जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों इस लाइन के ऊपर ही रहा, ऊपर ही रहा, ठीक है। और एक यहाँ पे जैसे ही डोजी बनाया यहाँ पर पुट में एंट्री बनता है दोस्तों। जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ से मार्केट जो है रिटेस्ट किया। तो जब, जब भी मैंने बोला है कि अगर लेवल एक ब्रेक करे और रिटेस्ट करे तभी आपको इंटर करना है। ये वीडियो भी आप जा करके देख सकते हैं, पूरा डिटेल में बनाया गया है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पे मार्केट जैसे ही नीचे ये ब्रेक आया, ठीक है, और उसके बाद मार्केट यहाँ से इसको रिटेस्ट किया और यहाँ से ऊपर नहीं निकल पाया, तो इसी कैंडल में हमारा पुट में जो है वो एंट्री बना और लगातार यहाँ से आप देख सकते हैं कि इस लेवल तक हम लोग को जो है प्रॉफिट बुकिंग करते हुए यहाँ पर मिल गया। और यहाँ से आप देख सकते हैं कि प्रॉफिट यहाँ से रिवर्सल भी लेते हुए मार्केट दिख गया। यानी कि जो हमारा ट्रेड था दोस्तों इस कैंडल से इस कैंडल तक बहुत स्पीड ट्रेड आया और यहाँ पे हम लोग को 50 पॉइंट जो है 50 से 80 पॉइंट आसानी से यहाँ पे स्कैल्पिंग एक मिलते हुए आपको दिखा होगा और बहुत लोग ये लिए भी है दोस्तों, ठीक है। तो एक यही एक ट्रेड बना दोस्तों यहाँ पर, और बाकी कहीं भी एक कोई भी ट्रेड जो है bank Nifty में नहीं बना। तो कल के दिन भी यही लेवल इंपॉर्टेंट रहेगा दोस्तों, ऊपर का लेवल और नीचे का लेवल यही इंपॉर्टेंट रहेगा। और आप देख सकते हैं जैसा कि यहाँ पे सेंटर में क्लोज हुआ है, यानी कि इस लेवल से भी और इस लेवल से भी यहाँ पे बीच में क्लोजिंग आपको देते हुए मार्केट दिख गया है। तो ये जो है बहुत अच्छा नहीं है दोस्तों, कल के दिन जो रहेगा बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है यहाँ से अप या डाउन, ठीक है। तो ये हम लोग इसी वीडियो में डिस्कशन करेंगे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों कि अगर यहाँ पे फ्लैट खुल करके नीचे की तरफ चलता है और इस लाइन को ब्रेक करते ही यहाँ पे हम लोग यहाँ पे पुट में इंटरेस्टेड रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग पुट लेंगे जो कि है 48,000 थर्टी। अगर forty eight thousand thirty के नीचे क्लोज हो जाता है तो हम लोग यहाँ पर पीई में ट्रेड करेंगे, ठीक है। टारगेट क्या होगा, टारगेट हमारा सेम रहेगा कल का ही टारगेट forty seven thousand eight hundred thirty पहला टारगेट रहेगा। दूसरा टारगेट में हम लोग देख लेते हैं, दूसरा टारगेट थोड़ा बड़ा निकल के आ रहा है और इसका पीछे का रीजन भी हम लोग यहाँ पर जानेंगे, ठीक है। तो ये जो दूसरा टारगेट आ रहा है ये आ रहा है ये गैप की वजह से, थोड़ा सा गैप भी है और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मार्केट को सपोर्ट मिलते हुए दिखा था, ठीक है। जब मार्केट यहाँ से ऊपर निकला था तो यहीं पर सपोर्ट लिया था, फिर यहाँ पर लिया, फिर यहाँ पर लिया था, यानी कि यहाँ पे सपोर्ट तीन बार मार्केट को मिला। तो अगर मार्केट यहाँ से आएगा तो यहाँ पर सपोर्ट लेकर फिर से रिकवरी करने का कोशिश करेगा, इसलिए हमारा ये जो दूसरा टारगेट आ रहा है ये बहुत अच्छा टारगेट है यहाँ पे प्रॉफिट बुक करने के लिए पुट में। तो ये दो टारगेट याद रखिएगा दोस्तों। अगर यहाँ से गैप डाउन हो जाता है, यानी कि इस लाइन से नीचे ही मार्केट ओपन होता है, जैसा कि forty eight thousand thirty twenty के नीचे गैप डाउन होता है मार्केट और ओपन होता है, तब भी हम लोग यहाँ पर पुट में इंटरेस्टेड रहेंगे कल के दिन, क्योंकि कल एक्सपायरी भी है, तो एक्सपायरी को मदद ध्यान में रखते हुए दोस्तों यहाँ पे यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आ सकता है, तो हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा और नीचे आते हुए दिख सकते हैं। लेकिन कल एक चीज और बोलेंगे दोस्तों एक्सपायरी के दिन कि अगर मार्केट गैप डाउन मिलता है तो आप यहाँ पे पुट में तो इंटरेस्टेड हम लोग रहेंगे ही रहेंगे, लेकिन अगर मार्केट इस लेवल पर मिलता है, जितना इस लेवल के नजदीक मिलेगा उतना हम लोग यहाँ पर जो है पुट का पोजिशन स्क्वायर ऑफ करके और यहाँ पे हम लोग कॉल की तरफ बैठने का कोशिश करेंगे एक एसएल डाल करके। एसएल आपका क्या होना चाहिए, एसएल आपका यही लेवल होना चाहिए, क्योंकि ये पहले यहाँ पर रेजिस्टेंस का काम कर रहा था और अब उसके बाद जब यहाँ से ब्रेक किया था, ठीक है, जहाँ यहाँ से ब्रेक किया था तो ये सपोर्ट बना था। तो अगर मार्केट यहाँ से सपोर्ट लेता है तो कॉल में अच्छा खासा प्रॉफिट हो सकता है हम लोग को कल के दिन। तो अगर मार्केट मार्केट यहाँ पे कल फर्स्ट हाफ में अगर आपको इस लेवल पर मिल जाए तो यहाँ पे एक छोटा सा स्टॉप लॉस डाल के आप कॉल के लिए ट्राई कर सकते हैं। बहुत अच्छा लेवल है यहाँ पर बाई करके चलने का, क्योंकि ओवरऑल आप देख रहे हैं ट्रेंड जो है वो बुलिश है, बैंक nifty भी और nifty भी दोनों भी। तो यहाँ पे हो सकता है कि मार्केट अगर फर्स्ट हाफ में यहाँ करेक्शन लेता है तो सेकेंड हाफ यहाँ से रिवर्सल आपको दिखा सकता है और बहुत अच्छे से फिर से इस लेवल तक आपको आते हुए मार्केट जो है वो दिख सकता है। तो ये चीज ध्यान में रखिएगा दोस्तों कि कल के दिन जो है वो दोनों तरफ हो सके तो प्रॉफिट मार्केट आपको देते हुए दिख जाए, तो इसके इसके बारे में विचार जरूर करिएगा। तो ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं कॉल की तरफ। अगर मार्केट यहाँ से फ्लैट खुलने के बाद ऊपर की तरफ निकलता है तो जब तक कॉल नहीं लेना है दोस्तों तब तक, जब तक इस लेवल को मार्केट क्रॉस नहीं कर जाए, जो कि है forty eight thousand six hundred seventy, sorry forty eight thousand two hundred seventy. अगर इस लेवल को मार्केट यहाँ से क्रॉस कर देता है तभी हम लोग यहाँ पर पुट में कॉल में इंटरेस्टेड रहेंगे, जो कि हमारा पहला टारगेट तो आसानी से आपको मिलेगा और forty eight thousand three ninety का। सेकंड टारगेट आपको यहाँ पे मिल जाएगा दोस्तों forty eight thousand five hundred forty का, और थर्ड टारगेट भी हमारा निकल के आ रहा है forty eight thousand six hundred thirty का। आइए ये तीनों टारगेट के पीछे लॉजिक जान लेते हैं कि क्या आ रहा है। तो यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रीन जूम इन करते हैं ता, ताकि हम लोग को जो है पुराना चार्ट दिख सके और यहाँ पे लॉजिक हम लोग देख सके। पहला लॉजिक तो आपको यहाँ पर दिख गया होगा दोस्तों इस, इस कैंडल के आसपास कि यहाँ पर जो था बहुत अच्छा रेजिस्टेंस था।
तो ये हमारा पहला जो हो गया वो हो गया टारगेट, ठीक है। दूसरा टारगेट देखते हैं दोस्तों कि यहाँ पे देख रहे हैं आप, यहाँ पे बहुत बार मार्केट जो है नीचे की तरफ से जब आ रहा था तो यहाँ पे टेस्ट करते हुए मार्केट आपको दिखा था, तो ये हमारा दूसरा टारगेट हो गया। Third target all time high है दोस्तों, अगर इसके ऊपर निकलता है 48,640 के ऊपर निकलता है तो यहाँ पे काफी आगे जाने का जो है वो संभावना रहेगा, जो कि हमारा टारगेट रहेगा 49,000 का नेक्स्ट टारगेट रहेगा bank Nifty में। तो ये चीज ध्यान रखिएगा। और मेरे को लगता है दोस्तों कि बहुत जल्द जो है 49,000 हम लोग को देखने को मिलेगा bank Nifty में, तो इस चीज का ध्यान रखिएगा। आइए हम लोग इसी चार्ट पे थोड़ा सा वन डे पे लगा लेते हैं चार्ट, और वन डे का जो है वो bank Nifty का एनालिसिस करते हैं कि किस तरीके से जो है इसका चार्ट बनते हुए दिख रहा है और कैंडल बनते हुए दिख रहा है वन डे पे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों कि मैंने आपको बोला था कि यहाँ से लगातार जो है वो यहाँ से ग्रीन कैंडल आपको देखने को मिल रहा है। कहाँ से? इस लेवल से आपको लगातार जो है वो अप डायरेक्शन में मार्केट आ रहा था। तो मैंने बोला था आपको कि यहाँ पर एक मार्केट रुकना चाहिए, अगर मार्केट को ऊपर जाना है तो यहाँ पे मार्केट को रुकना चाहिए। तो जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों कि यहाँ पे एक डोजी बनते हुए आपको दिखाई दिया है और यहाँ पे मार्केट रुकते हुए आपको दिखाई दे दिया है। जैसा कि ये फर्स्ट यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यहाँ पे रुका रुका था मार्केट, यहाँ पे रुका था, यहाँ पर भी रुका था, तो यहाँ पर भी रुकते हुए मार्केट दिख रहा है। तो कल के दिन एक्सपायरी के दिन एक्सपेक्ट कर रहे हैं दोस्तों कि अगर ये डोजी यहाँ पे बना है तो यहाँ पे एक रेड कैंडल भी जरूर बन सकता है कल के दिन। तो इसके बारे में हम लोग ध्यान देंगे इंट्राडे पे, तो ये चीज आप ध्यान दीजिएगा दोस्तों। आइए अब इसी वीडियो में हम लोग देख लेते हैं nifty का कि कल के दिन nifty किस तरीके का बिहेव करेगा और nifty का जो है वो क्या रहेगा सपोर्ट रेजिस्टेंस कल के दिन और हमारा क्या निकल के आ रहा है वो टोटल डिटेल हम लोग देख लेते हैं। nifty नया हाई बना चुका है दोस्तों आज के दिन, उस हाई से जो नया हाई बना था कल के दिन वहां से मार्केट ऊपर निकला नहीं। मैंने आपको एक ही चीज बोला था, मार्केट में इस जगह पे क्लोजिंग आया था एकदम टॉप पे मार्केट में, मैंने आपको बोला था कि जब तक इस हाई को नहीं निकालेगा हम लोग यहाँ पे कॉल में इंटरेस्टेड नहीं रहेंगे। तो ये लोग, ये जो जो लोग यहाँ पर फंसे होंगे कॉल में उनको हमारा वीडियो जरूर देखना चाहिए था दोस्तों, क्योंकि मैंने हर वीडियो में बहुत अच्छा एनालिसिस दिया है। और कल के दिन भी मैंने बोला था कि अगर मार्केट इस हाई को निकाल देगा और 15 मिनट का जो कैंडल है यहाँ पे अगर क्लोज करता है तभी मैं यहाँ पर एंट्री लूंगा, कॉल में इंटरेस्टेड रहूंगा। लेकिन ऐसा हुआ नहीं दोस्तों। आप देख सकते हैं कि मार्केट इसी जगह पे समय बिताने के बाद फॉल आते हुए मार्केट में दिखा और जो हमारा टारगेट था पुट की तरफ फर्स्ट टारगेट मार्केट आसानी से इसको अचीव करते हुए यहाँ पर आपको दिखा दिया, जो कि था 21,970 का। तो ये चीज है दोस्तों, एनालिसिस हमारा बहुत अच्छा जाता है। हमारा जो stock market zero nine M channel है वो आप ही के लिए बना है दोस्तों, और हमारा जो टारगेट है एकदम एग्जैक्ट जो है एनालिसिस सही होता है। तो जैसा कि मैंने आपको बोला था कि मार्केट अगर खुल के नीचे की तरफ जाएगा तब हम लोग यहाँ से ब्रेक करने के बाद नीचे की तरफ पुट लेंगे, लेकिन मार्केट ऐसा नहीं किया, मार्केट इसी रेंज में जो है समय बिताते रहा। लेकिन हम लोग जब बोले थे दोस्तों कि अगर मार्केट ऑल टाइम हाई यानी कि हाई से यहाँ रिजेक्शन लेते हुए दिखेगा तब हम लोग एक यहाँ पे छोटा सा हाई का जो है स्टॉप लॉस लगा करके और यहाँ पे एक पुट के जो है वो ट्रेड बना सकते हैं। तो जैसा कि आपको दिख रहा होगा दोस्तों कि मार्केट जब यहाँ से रिजेक्शन ले रहा था, फिर यहाँ से रिटेस्ट करने के लिए जब मार्केट यहाँ पर गया तब यहाँ पे हम लोग का एंट्री बना और यहाँ से आप देख रहे हैं कि मार्केट जो है काफी फॉल आया। जो हमारा टारगेट था फर्स्ट टारगेट आसानी से आपको पुट में अचीव करते हुए मिल गया। आइए अब बात करते हैं कि कल के दिन जो है nifty किस तरीके का बिहेव कर सकता है और nifty में क्या टारगेट रहेगा वो सब हम लोग जानते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों कि nifty में जो क्लोजिंग आया है वो इस लेवल पे आया है। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो लेवल रहने वाला है दोस्तों वो ये रहने वाला है कि मार्केट में जो है ये इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा कल के दिन। यहाँ पर अगर मार्केट इस लेवल से नीचे नि, निकलता है तब हम लोग पुट में इंटरेस्टेड रहेंगे। फर्स्ट टारगेट तो बहुत छोटा दे रहे हैं दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर छोटा निकल के आ रहा है। एनालिसिस के हिसाब से आप देख रहे हैं कि मार्केट इस सपोर्ट को रिस्पेक्ट किया और आज के दिन भी इस सपोर्ट को रिस्पेक्ट किया है। तो अगर मार्केट यहाँ से नीचे निकलता है तो फर्स्ट टारगेट तो हमारा छोटा रहेगा 21,960 का, जो कि आज का लो भी है, तो ये रहेगा। और कल का भी लो है, यानी कि फ्राइडे के दिन का भी, मंडे के दिन का भी लो था, ठीक है। तो ये हमारा पहला टारगेट रहेगा पुट के लिए। सेकंड टारगेट थोड़ा बड़ा आ रहा है क्योंकि यहाँ से अगर मार्केट निकलता है तो कोई सपोर्ट बीच में है नहीं, एग्जैक्ट आपको यही सपोर्ट निकल के आ रहा है जो कि है 21,850 का। तो ये हमारा सेकंड टारगेट रहेगा अगर मार्केट नीचे की तरफ आता है तो। तो ये चीज आप ध्यान में रखिएगा दोस्तों। अगर गैप डाउन हो जाता है तो गैप डाउन के केस में थोड़ा सा रुकिएगा दोस्तों। गैप डाउन के केस में हम लोग को देखना है कि इस लाइन के नीचे गैप डाउन होना चाहिए, ठीक है। ये चीज ध्यान रखिएगा जो कि है 21,964 के अगर नीचे गैप डाउन मिलता है तभी हम लोग यहाँ पे पुट में एंट्री लेंगे और जो हमारा फर्स्ट और लास्ट टारगेट रहेगा वो यही रहेगा 21,850 का। तो इस पर आप ध्यान रखिएगा और गौर करिएगा, ठीक है। अगर मार्केट यहाँ से फ्लैट खोलने के बाद ऊपर की तरफ चलता है तो हम लोग कॉल नहीं लेंगे जब तक मार्केट ऑल टाइम हाई नहीं निकाल देता। ये चीज ध्यान में रखिएगा दोस्तों। आप लोग को लग रहा होगा कि सर तो बहुत ही बड़ा टारगेट दे रहे हैं, यहाँ से तो मार्केट अगर चलेगा तो ऑलरेडी यहाँ से बहुत पॉइंट जो है 100 पॉइंट कम से कम यहाँ से मूव कर चुका होगा। लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों कि यहाँ से आप फंस सकते हैं, क्योंकि अगर मार्केट यहाँ से चलता है और आप यहाँ कहीं यहाँ कहीं यहाँ कहीं अगर एंट्री कर लेते हैं तो मार्केट यहाँ से रिवर्स ले सकता है नीचे की तरफ, तो आपको फंसा सकता है मार्केट इस लेवल में। इसलिए मैं परफेक्ट लेवल दे रहा हूँ आपको कि अगर मार्केट 21,116 के ऊपर निकलता है तभी हम लोग यहाँ पे कॉल में इंटरेस्टेड रहेंगे, अदरवाइज यहाँ पे कॉल में इंटरेस्टेड नहीं रहेंगे nifty में। ये चीज आप ध्यान रखिएगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है ये nifty के लिए। तो अगर मार्केट यहाँ से फ्लैट चलता है, फ्लैट चलने के बाद ऊपर की तरफ निकलता है और आज का हाई और ऑल टाइम हाई जो है हमारा nifty का वो निकाल देता है, तभी हम लोग यहाँ पे कॉल में इंटरेस्टेड रहेंगे, अदरवाइज नहीं रहेंगे कॉल में इंटरेस्टेड। तो ये चीज आप ध्यान में रखिएगा दोस्तों। अगर ऊपर का लेवल पे मिले दोस्तों, अगर ऑल टाइम हाई निकल जाए और गैप अप से निकले, जैसा कि आप मान के चलिए कि कल के दिन जो है इसी लेवल पे आपको मार्केट जो है वो खुलते हुए दिख जाए 21,120 के आसपास, तब मैं यहाँ पे छोटा सा एसएल डाल के फर्स्ट कैंडल का हाई का एसएल डाल करके और यहाँ पे मैं पुट में जो है इंटरेस्टेड रहूंगा और जो टारगेट रहेगा हमारा फर्स्ट टारगेट 20,000 22,000 का रहेगा, सेकंड टारगेट जो रहेगा 21,960 का रहेगा। ये दो टारगेट के लिए मैं काम करूंगा अगर बड़ा गैप अप मिलता है हमको तो कल के दिन। तो ये चीज ध्यान रखिएगा दोस्तों कि इस लेवल पे गैप अप होना चाहिए मार्केट का, तब यहाँ से हम लोग जो है वो पुट के पुट का ट्रेड लेंगे और जो हमारा टारगेट रहेगा वो आसानी से आपको मिल जाएगा। फ्लैट के केस में अगर मार्केट ऊपर की तरफ चलता है तब हम लोग यहाँ पे कॉल में इंटरेस्टेड रहेंगे, अदरवाइज कॉल में इंटरेस्टेड नहीं रहेंगे। ये बहुत ही सिंपल और लॉजिक लॉजिकेबल जो है वो ट्रेड आपके लिए रहेगा दोस्तों, और डिसिप्लिन ट्रेड रहेगा। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। तो बहुत लोग बोलेंगे कि यहाँ से ऑलरेडी सौ पॉइंट चल जाएगा तब क्या फायदा होगा लेकर के, लेकिन ये जो रहेगा दोस्तों ये हमारा डिसिप्लिन का पार्ट है और इसको हम लोग फॉलो करते हैं, शुरू से करते आ रहे हैं हमारे चैनल में और आगे भी करते रहेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। आइए इसी चार्ट पे हम लोग वन डे का भी चार्ट देख लेते हैं nifty50 का कि किस तरीके का आज जो है वो बना है हमारा nifty का चार्ट। तो यहाँ पे एक देख सकते हैं दोस्तों कि डे कैंडल पे मैंने आपको कल के दिन बताया था इंट्रा डे एक जो है डे कैंडल पे कि यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बनते हुए आपको दिख रहा है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ट्रेंड लाइन बनते हुए दिख रहा था और ये ट्रेंड लाइन अभी भी जारी रहेगा दोस्तों जब तक मार्केट यहाँ से नीचे आकर के इसको टेस्ट नहीं कर ले एक बार और। अगर इसको मार्केट ब्रेक करता है तो काफी फॉल देखने को मिल सकता है nifty में, लेकिन जब तक इस लाइन के ऊपर है मार्केट तब तक हम लोग को रिवर्सल आते रहेगा, क्योंकि एक मार्केट इस चैनल में चल रहा है। जैसा कि आप देख रहे हैं नीचे के लेवल से भी एक चैनल है, ऊपर के लेवल से भी एक चैनल चल रहा है। तो हो सकता है कि मार्केट यहाँ टेस्ट करे फिर ऐसे जाए, फिर यहाँ टेस्ट करे फिर ऐसे जाए। तो इस तरीके का सभी चैनल चल रहा है, तो हो सकता है कि इसको अभी और आगे कंटिन्यू रख सकता है bank Nifty 50। लेकिन कल के दिन क्या हो सकता है, कल के दिन nifty में थोड़ा सा गिरावट देखने को मिल सकता है। यहाँ पे एक रेड कैंडल इस तरीके से बनते हुए दिख सकता है, क्योंकि यहाँ पे हो सकता है कि bank Nifty का एक्सपायरी का जो प्रेशर है वो nifty पर भी आपको देखने को मिले। तो हो सकता है कि यहाँ पे एक रेड कैंडल आपको देखने को कल के दिन मिल जाए, तो इसके लिए भी आपको प्रिपेयर रहना है दोस्तों, ठीक है। कॉल तब तक नहीं लेना है जब तक ऑल टाइम हाई के ऊपर nifty नहीं निकले, तब तक कॉल अवॉइड करिए, कॉल में एंट्री नहीं करिए, नहीं तो आपको लॉस का सामना करना पड़ सकता है। मैं एक चीज और बोलूंगा दोस्तों, नए जो ट्रेडर हैं वो बहुत ज्यादा मनी लॉस कर रहे हैं अपना ऑप्शन ट्रेडिंग में। तो सबसे पहले मैं उनसे एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि पहले मार्केट को जाने, सीखें और उसके बाद ट्रेड करें। अगर आप सीखने के बाद ट्रेड करते हैं तो आपको जरूर प्रॉफिट होगा, ये गारंटी है stock market zero nine A M का। लेकिन अगर सीखने से पहले आप ट्रेड करते हैं तो ये भी गारंटी है कि आपको प्रॉफिट कोई नहीं बना सकता, प्रॉफिटेबल ट्रेडर आपको कोई नहीं बना सकता, चाहे हम हो चाहे और भी बहुत जो है Stock Market के दिग्गज लोग, वो लोग भी आपको यहाँ पे प्रॉफिटेबल नहीं बना सकते हैं, चाहे आप कितना भी क्लास कर ले। लेकिन यहाँ पर आपको सीखना जरूरी है दोस्तों। आप यही चीज़ नहीं समझते हैं और नहीं समझने के कारण जो है आप यहाँ पे हर दिन जो है आप कैपिटल कहीं से लेकर के आते हैं और यहाँ पे लॉस करके जाते हैं। तो इस तरीके से बहुत बुरा लगता है दोस्तों सुनने के बाद कि मेरा इतना लॉस हो गया, मेरा इतना लॉस हो गया। तो इस तरीके से नहीं करिए, लेवल टू लेवल काम करिए और पहले सीखिए। अगर सीखने में आप ध्यान रखते हैं, अपने आप को टाइम दीजिए और छोटा अमाउंट से प्रैक्टिस करिए। अगर आपको प्रैक्टिस भी करना है तो हज़ार दो हज़ार से आप प्रैक्टिस करिए, तीन हज़ार से प्रैक्टिस करिए, पाँच हज़ार से करिए, लेकिन उससे ऊपर प्रैक्टिस अगर आप करते हैं तो वो आपका लॉस ही होना जाना है। तो थोड़ा छोटा अमाउंट से सीखने के बाद प्रैक्टिस करिए, जब आप कंटिन्यू प्रॉफिट बनाने लगेंगे तब आप बड़ा अमाउंट से यहाँ पे कर सकते हैं। साथ ही साथ आप इन्वेस्टमेंट पे भी ध्यान दीजिए दोस्तों। इस जो Stock Market में है मैंने बहुत सारा जो है वीडियो बना के रखा है इन्वेस्टमेंट के पर्पज से। अगर आप वहां पे जा करके आईआरएफसी को देखेंगे, चाहे आईडीएफसी को देखेंगे, तो बहुत सारा बहुत कम कीमत पे मैंने वीडियो बना करके डाला था और शॉर्ट्स भी डाला था। आईआरएफसी को मैंने सत्तर रुपया से पचहत्तर रुपया से वीडियो बनाना शुरू किया है और आज जाकर के आप देख सकते हैं एक सौ चालीस रुपया चल रहा है दोस्तों आईआरएफसी, ठीक है। मैं आईडीएफसी फर्स्ट बैंक जो है उसको मैंने पैंतालीस तीस रुपया से जो है वीडियो बनाना शुरू किया था और आज वो नब्बे रुपया पर ट्रेड कर रहा है। तो इस तरीके से बहुत सारा जो है हमारा चैनल आपके लिए स्टॉक भी लेकर के आता है। जो लोग जो लोग लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो वो चीज़ कर सकते हैं। हमारा वीडियो अच्छा अच्छा स्टॉक जो है आपके लिए लेकर के आता है। तो बने रहिए हमारे वीडियो में, हमारे चैनल में। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you very much और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा दोस्तों। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो।